कर आपकल्ट में train होना चाहते हैं तो घर संसार अप को डाउनलोड कीजिए train the trainer program in a cult अश्कार दोस्तो घर संसार में आपका स्वागत है आज कुछ रोचक जानकारी के बारे में आपको हम बता रहे हैं जिसका प्रयोग करके आप अपने लाइफ को चेंज कर सकते हैं तो चलिए हम जानकारी को अच्छे तो नमरात्री में रखेंगे कुछ बातों का ध्यान तो दिनों दिन आपका जो खजाना है वो बढ़ते रहेगा सिर्फ कुछ बातों पर ही आपको ध्यान देना है जैसे है कि ब्रह्म हुर्त में उठ जाना चाहिए सुर्योदय के बाद सोना कभी भी नहीं चाहिए सुबा घर की सफाई करें बेकार बस्तों को घर से हटा देना है आपको सास्त्रों के अनुसार लक्षमी जी का बास वहां नहीं होता है जहां सुंदर्ता और पवित्रता ना हो यथा संभव घर पर सजाई सदावत का काम आप कर सकते हैं दुरुगा पूजा में अब देखिए सबसे पहले है कि रूप और सुंदर्य की प्राप्ती के लिए सरीर पर जैसे की उटन लगा कर आप असनौन कर सकते हैं किसी का अगर सुक्र नीच का होगा या सुक्र कमजोर होगा उस इस्तिति में आप दही से असनौन कर सकते हैं बहुत ही अच्छा होता है घर में सुंगंधित बातावरन बनाए रखे जिससे की मस्तिस्क आपका पर संचित होगा और घर में जिससे की बास्तू दोस्ट का कोई निवारण अगर चाहते हैं तो घर में घर को थुआ सा सुंगंधित करके रखिए धूप डीप डेली जलाई जिससे की मौदरुगा की अ अब है कि आपको घर में क्रोध नहीं करना है बर्मचल का पालन करना है यह बहुत ही जरूरी है जीवन साती जो भी आपके हैं उस में तु तु मैं मैं या धंजट नहीं करा स्वाम को सोने से जो है बैक्टी में लक्षमी हीन होकर दुरुभाग को प्राप्त करता है मांस मदिरा का सेवन हमें नहीं करना चाहिए जिसे अगर आप सनातन धर्म से हैं तो आप मांस मसला का सेवन नहीं ही करते होंगे लेकिन अगर किसी के घर में होता है तो आप ना करें इन नौ दिन में बहुत ही अच्छा आपके लिए होगा देवी मा के मंदिर में सिर जुकाने से पहले अपने माता पिता और बिज़ जनों से आसिरबाद प्राप्त कर सकते हैं आप भूल से भी उनके मान सम्मान को हानी ना पहुंचाएं ये कुछ बाते हैं जो कि नवरात्रा में आपको ध्यान रखना है देखिए पुराणों के नुशार नौ दिन जो है बहुत ही साफ़ धनी रखने वाली बात होती है देवी दुरुगा के साथ मालक्षमी का आसिरब तो चारो नवरात्री में इस चीज का पालन जरूर करना चाहिए किसी भी बैक्ति को नहीं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकता है अब मरजी सर आपका है कि आपको क्या करना है नहीं करना है हमारा काम था बताना हमने आपको बताए वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट म जरूर लिखिए अगर आपके पास में कोई सवाल है तो वो भी आप लिख सकते हैं हमारी टीम आपको जरूर जबाब देगे धरने बाद आप करम करके ठक चुके हैं या बुरे से बुरी समस्या में फसे होए हैं जिन्दगी की हर समस्या के समाधान के लिए हमारे पंडिजी आपके साथ हैं अगर आपको अपनी कुंडली, हैन अनलिसिस या वास्तु की कोई भी समस्या है तो आप कॉल कर सकते हैं आप से ली गई राशी हम गरीबों की मदद के लिए आपके सामने लगाते हैं जो की चैनल में आपको मिल जाएगा धन्यवाद